नमस्कार दोस्तों, welcome to our channel. Friends, आज के इस वीडियो में हम CTET, TET या दूसरे जो टीचर्स एलिजिबिलिटी के एग्ज़ाम हैं उसके लिए Hindi Language के ऊपर हम ये 25 क्वेश्चंस का एक मॉक टेस्ट करेंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, निमिष शब्द का पर्याय है, और जो फोर ऑप्शंस दिए हुए हैं वो है प्रकाश, छिद्र, पूर्ण एंड क्षण। तो फ्रेंड्स, निमिष शब्द का जो मतलब होता है या पर्यायवाची होता है वो होता है पल या क्षण, इसलिए जो डी ऑप्शंस दिया हुआ है वो इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निष्कपट शब्द का संधि विच्छेद है, और जो चार ऑप्शंस दिए हुए हैं वो हैं निहि प्लस कपट, निश प्लस कपट, नी प्लस कपट और निस प्लस कपट। तो फ्रेंड्स, जो निष्कपट शब्द है वो निहि और कपट से मिलके बनता है, इसलिए जो ए ऑप्शन है निहि प्लस कपट वो इस प्रश्न का सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन करते हैं, अत्यंत शब्द का प्रयुक्त उपसर्ग है, और जो चार ऑप्शंस दिए हुए हैं वो हैं अत, आ, अत्य और अति। तो फ्रेंड्स, अत्यंत शब्द में जो उपसर्ग होता है वो अति होता है, अति और अंत मिलके अत्यंत बन जाते हैं, इसलिए जो डी ऑप्शन है ये इस क्वेश्चन का सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, मुझसे उठा नहीं गया वाक्य में कौन सा वाच्य है, और जो चार ऑप्शंस दिए हुए हैं वो हैं कर्तवाच्य, कर्मवाच्य, भाववाच्य या फिर इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स, मुझसे उठा नहीं गया, इससे हमें एक कर्म का, एक काम का बोध हो रहा है, इसलिए जो बी ऑप्शन है कर्मवाच्य वो इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अगला प्रश्न करते हैं, निम्न में से किस शब्द की वर्तनी सही है, और ऑप्शंस में अनुग्रहित शब्द अलग तरीकों से लिखा हुआ है। तो फ्रेंड्स, जैसा आप देख रहे हैं, जो बी ऑप्शन में जिस तरह, जिस तरह से लिखा हुआ है अनुग्रहित, वो इसका सही उत्तर है, वही इसकी सही वर्तनी है। अगला प्रश्न करते हैं, उपत्यका का अर्थ है, और ऑप्शंस दिए हुए हैं सूर्य जिस पर्वत के पीछे से निकलता है, अगला ऑप्शन है प्राणियों के शरीर का एक अंग, सी ऑप्शन है पर्वत का शिखर और डी ऑप्शन है पर्वत के पास की भूमि। तो फ्रेंड्स, जो पहाड़ होते हैं, पर्वत होते हैं, उसके पास की जो भूमि होती है उसको उपत्यका कहते हैं, इसलिए जो डी ऑप्शन है पर्वत के पास की भूमि, वो इस प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, जिसकी पूर्व से कोई आशा ना हो के लिए एक शब्द है, और ऑप्शंस दिए हुए हैं प्रत्याशा, अप्रत्याशित, अपरिमेय, अनाहूत।
तो फ्रेंड्स, जिसकी पूर्व से कोई आशा ना हो उसको हम लोग बोलते हैं अप्रत्याशित, इसलिए जो बी ऑप्शन है वो इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अगला प्रश्न करते हैं, अपेक्षा का विशेषण रूप क्या है? और जो चार ऑप्शंस दिए हुए हैं वो हैं सापेक्ष, उपेक्षा, निरपेक्ष, अपेक्षित। तो फ्रेंड्स, अपेक्षा का जो विशेषण रूप है वो होता है अपेक्षित। जैसे हम बोलते हैं कि भाई आपसे ये चीज़ अपेक्षित थी या आपसे अपेक्षित नहीं था, तो अपेक्षित अपेक्षा का विशेषण रूप होता है, इसलिए डी जो ऑप्शन है वो सही आंसर है। आइए अगला प्रश्न करते हैं, निरामिष किसे कहते हैं? और जो चार ऑप्शंस दिए हुए हैं वो हैं मांस रहित भोजन को, मोक्ष का इच्छुक, रात्रि में विचरण करने वाला और फोर्थ ऑप्शन है मृत्यु का इच्छुक। तो फ्रेंड्स, जो निरामिष बोलते हैं वो मांस रहित भोजन को बोलते हैं, इसलिए जो ए ऑप्शन है वो इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अगला प्रश्न करते हैं, गोधूम शब्द का तद्भव है और जो फोर ऑप्शंस दिए हुए हैं वो हैं गेहूं, गाय, गोबर, गोधन। तो गेहूं जो शब्द है वो गोधूम का तद्भव है, इसलिए जो ए ऑप्शन है वो इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अगला प्रश्न है, शा ध्वनि का उच्चारण स्थान क्या है? ऑप्शंस दिए हुए हैं दंत, मुद्रा, तालु, दंतालु। तो जो शा शब्द है वो तालु से निकलता है, इसलिए जो सी ऑप्शन है वो इस क्वेश्चन का सही आंसर है। है चार गज मलमल में कौन सा विशेषण है? और जो ऑप्शंस दिए हुए हैं वो हैं संख्यावाचक, गुणवाचक, परिमाणबोधक, सार्वनामिक। तो फ्रेंड्स, चार गज मलमल में परिमाण बोधक विशेषण है, इसलिए जो सी ऑप्शन है वो इस क्वेश्चन का सही आंसर है। फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन करते हैं, सीस का तत्सम रूप क्या है? ऑप्शंस हैं शीशा, शीर्ष, सिरा, शीर्षक। तो जो शीर्ष है वो शीर्ष शब्द का तत्सम रूप है, इसलिए बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस देश में हिंदी भाषा का प्रयोग लिखने एवं बोलने में किया जाता है? ऑप्शंस दिए हुए हैं ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण अमेरिका, पाकिस्तान और मॉरिशस। तो फ्रेंड्स, मॉरिशस में Hindi Language का यूज होता है, वहाँ राइटिंग में और बोलने में भी इसका यूज़ करते हैं, इसलिए जो डी ऑप्शन है वो इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अगला प्रश्न करते हैं, चौराहा शब्द में समास है और ऑप्शंस दिए हुए हैं कर्मधारय, द्वंद्व, द्विगु, अव्ययी भाव। तो फ्रेंड्स, चौराहा शब्द आप देखेंगे तो इसमें जो इसका पहला पद है वो एक संख्या को दिखा रहा है और उसके बाद ये एक ग्रुप की, एक समूह की बात कर रहा है, इसलिए यहाँ पर द्विगु समास होगा और सी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अगला प्रश्न करते हैं, सूरसागर किस भाषा की रचना है? ऑप्शंस दिए हुए हैं अवधी, बुंदेली, ब्रज या छत्तीसगढ़ी। तो फ्रेंड्स, सूरसागर जो रचना है वो ब्रज भाषा की है, इसलिए सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर है।
अगला प्रश्न है, आँख की किरकिरी होना का अर्थ है। ऑप्शंस दिए हुए हैं, अप्रिय लगना, धोखा देना, कष्टदायक होना, बहुत प्रिय होना। तो फ्रेंड्स, आँख की किरकिरी होना जनरली उस सेंस में यूज़ करते हैं जब किसी से कोई हमें बहुत ज़्यादा परेशानी होती है, इसलिए जो सी ऑप्शन है कष्टदायक होना, वो इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से मौखिक अभिव्यक्ति का रूप है। ऑप्शंस दिए हुए हैं, शुद्ध वर्तनी, सुलेख, श्रुतलेख, आशु भाषण। तो आशु भाषण जो होता है वो मौखिक अभिव्यक्ति का रूप होता है, इसलिए डी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अगला प्रश्न है, वीरों का कैसा हो बसंत, ये कविता किसने लिखी है? ऑप्शंस दिए हुए हैं, सुमित्रा कुमारी चौहान, सुभद्रा कुमारी चौहान, माखनलाल चतुर्वेदी और रामधारी सिंह दिनकर। तो फ्रेंड्स, वीरों का कैसा हो बसंत ये कविता सुभद्रा कुमारी चौहान ने लिखी हुई थी, इसलिए बी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अगला प्रश्न है, हिंदी भाषा में कितनी बोलियां हैं? ऑप्शंस दिए हुए हैं फिफ्टीन, ट्वेंटी फाइव, एटीन, ट्वेंटी टू। तो फ्रेंड्स, हिंदी भाषा में एटीन, अठारह बोलियां हैं, इसलिए सी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी व्याकरण और वर्तनी से शुद्ध भाषा कहलाती है? ऑप्शंस दिए हुए हैं, साहित्यिक भाषा, प्रांजल भाषा, व्याकरणिक भाषा और मानक भाषा। तो फ्रेंड्स, जो व्याकरणिक भाषा होती है वो व्याकरण और वर्तनी से शुद्ध भाषा कहलाती है, इसलिए सी व्याकरणिक भाषा इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अगला प्रश्न है, भारतेंदु युग में निकलने वाली पत्रिका युग्म है। ऑप्शंस दिए हुए हैं, कवि वचन सुधा हिंदी प्रदीप, सरस्वती माधुरी, कल्पना ज्ञानोदय और नवनीत कादम्बिनी। तो फ्रेंड्स, जो ए ऑप्शंस दिया हुआ है कवि वचन सुधा हिंदी प्रदीप, ये भारतेंदु युग में निकलने वाली पत्रिका युग्म है, इसलिए ये इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अगला प्रश्न करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा रासो आलाखंड के नाम से प्रसिद्ध है? ऑप्शंस दिए हुए पृथ्वीराज रासो, खुमान रासो, परमाल रासो और बीसल देव रासो। तो फ्रेंड्स, जो परमाल रासो है ये आला और उदल के ब्रेव एक्ट के बारे में है, बुंदेलखंड से बिलोंग करता है और ये आला खंड के नाम से प्रसिद्ध है, इसलिए सी परमाल रासो इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अगला प्रश्न है, तद्भव पत्रिका के संपादक का नाम है। ऑप्शंस दिए हुए लीलाधर जगुड़ी, विश्वनाथ प्रसाद तिवारी, हरे प्रकाश उपाध्याय और लास्ट ऑप्शन है अखिलेश। तो तद्भव पत्रिका के संपादक अखिलेश हैं और इसलिए डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर है।
अगला प्रश्न है, बारह बरस लौ कुकर जीवे अरु तेरह लौ जिए शियार, ये पंक्ति किसकी है? दिए हुए ऑप्शंस हैं विद्यापति, चंदवरदाई, नरपति नाल, जगनिक। तो ये जो पंक्ति दी हुई है ये जगनिक की पंक्ति है। जगनिक एक चंदेल राजा के यहाँ के कवि थे, तो उनकी रचना से ली हुई ये पंक्ति है, इसलिए डी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। तो फ्रेंड्स, ये Hindi Language के ऊपर MCQ Exercise थी। आपको ये एक्सरसाइज कैसी लगी आप हमें ज़रूर बताइए। आप कमेंट सेक्शन का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ऐसे और videos के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.